आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में क्या है मैंने हमको if S1, S2 and S3 are the sum of n, 2n and 3n terms respectively of an AP, then S3 upon S2 minus S1 equals to what? और ये चार ऑप्शन गिवन है, ठीक है। देखो जो A.P सीरीज के अपना सम का फॉर्मूला होता है एस एन का, वो हो जाता है एन बाई टू इंटू में two a plus n minus one into d के बराबर। यहाँ पर ए होता है कॉमन फर्स्ट टर्म, डी होता है कॉमन डिफरेंस, एन होता है नंबर ऑफ टर्म्स। तो एस वन जो है ना अपना, वो है sum of first n terms, वो यही है अपना, ये अपना एस वन के बराबर है। और अपना जो एस टू है यहाँ से अपना, वो फर्स्ट ऑफ टू है, पहली दो एन टर्म का टर्म है, ठीक है, टू एन टर्म का सम है अपना। तो n two n by two, two a plus two n minus one into d, बस एन चेंज हो जाएगा, बाकी सब सेम रहेगा। और एस थ्री जो है पहली थ्री एन टर्म्स का सम है, so three n by two into में two a plus three n minus one times d के बराबर, ठीक है। ये हो जाएंगे तीन इक्वेशन। अब आपको वैल्यू बतानी है S three upon S two minus S one, तो पहले S two minus S one calculate कर लेते हैं। तो S two minus S one calculate करेंगे यहाँ से हम, तो देखो n by two, two a plus n minus two n minus one into d, इधर टू एन है, n minus n by two, two a plus n minus one times d, ठीक है, यही अपना ऐसे। तो क्या करता हूँ, देखो इसमें से हम सोल्व करेंगे, इसमें से हम एन बाई टू कॉमन ले लेता हूँ मैं पूरी क्वेश्चन में से, टू अंदर आ जाएगा फोर ए प्लस इधर आ जाएगा twice of two n minus one times d minus इधर आ जाएगा अपना टू ए माइनस में एन माइनस वन इंटू में डी के बराबर। तो क्या वैल्यू मिलेगी एन बाई टू, इधर आ जाएगा अपना टू ए, ठीक है, प्लस ये देखो ये हो जाएगा अपना four n d minus two d minus n d plus का डी हो जाएगा इधर से अपना, ठीक है। देखो माइनस में एन और इधर प्लस का डी हो जाएगा, तो यानी n by two, two a plus four n d minus n d three n d minus में डी, तो अब डी कॉमन ले लो उसमें से, तो n by two, two a plus three n minus one times d, ये मिल रहा है आपको S two minus S one की वैल्यू। और आपको वैल्यू बतानी थी एस थ्री अपॉन में S two minus S one, तो एस थ्री की value three, T n upon three n upon two into में two a plus three a n minus one upon d, और S two minus S one मेरे यहाँ से आ गया, अभी अपना निकाल चुके हम n by two, two a plus three n minus one times d के बराबर, ठीक है, ये अपना थ्री एन माइनस वन है।
तो यहाँ से अपना ये पूरा टर्म कैंसिल आउट हो गया, एन बाई टू से N by two cancel out हो गया, और किसके इक्वल मिल गया, थ्री के इक्वल मिल गया। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, जिसकी वैल्यू आ गई वो अपनी थ्री के इक्वल आ गई, यानी option number three is the right answer. Okay, thank you friends.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।